शहर के प्रसिद रेनुका ज्विलस के ओर से तीन दिवसिय जोतिश श्रिविर का आईशन क्या क्या है जिसमें भारत के सूप प्रसिद जोतिश आचारिय एवं रत्न हरसर रेखाविद अमिर तिवारी मार के दर्शन करेंगे शहर के अमर इंपेरियल शौफ नबर तीन अनंतनकर बस्टॉप सेथ रेनुका ज्विलस में तीन दिवसिय जोतिश श्रिविर का आईशन क्या क्या है श्रिविर में भारत के प्रसिद अमिर तिवारी मार के दर्शन करेंगे ये श्रिविर सुबे 11 बचे से रात 10 बचे तक र काया हूं नागपूर शहर में रेनुका ज्योलर्स की तारीफ मेंने सुनी थी और मुझे यहां तक खीचा उन्होंने और महत्पुर्ण बात है मैं जोतिश में काम करता हूं और विशेष्टा यह है कि हस्तरेखा में मेरी काम की शेली जो है वो यह कहती है कि मुझे आपसे प्रश्न नहीं पूछना है और जनम पत्रिका या आपके हाथों की रेखाएं आपके बारे में सब कुछ बता सकती हैं आप क्यों तरक्की नहीं कर पा रहे हैं क्या कारण है जैसे कि जादा तर रोग जिंदेगी में इस बात के लिए परेशान है कि हम बहुत मेनत करते हैं रिजल्ट नहीं आता तो क्या रतन भाग के बदल सकते हैं बिलकुल यह रतन क्या काम करते हैं वो काम यह करते हैं कि जब हमें बारिश में कहीं जाना होता है तो हमको च्छाता लेना चाहिए हम रेंकोट पेहनते हैं या हमें कहीं बहुत तेज दोड़ के जाना होता है तो ह हम जूते पहनते हैं बड़िया वाले तो हम जब उपाय का उपयोग करते हैं तो वह जिंदगी बदल देता हमें support करता है तो वह उसे अंदरुश्वास बोलते हैं कहीं घडबडाब breaths करते हैं पर यह भारत का वह विभ्यान है जो की पराविज्ञान के रूप में जाना जाता यहां जहां पर विज्ञान की सीमाय समाप्त होती है उससे आगे जाके यह पराविज्ञान काम करता है तो हम कोशिश करते हैं कि आप सब के लिए इस ज्ञान के माध्यम से आपकी सेवा कर सकें मुलता नौरतनों की बात की जाती है पर रतनों का बहुत बड़ी दुनिया है जिसमें लगभग 1088 प्रकार के रतन पाए जाते हैं जिनकी जैसी आउशकता होती वैसे उनका उप्योग किया जाता है और ये रतन विज्ञान जो है वो कलर थेरेपी है हमारी बॉड़ी सूरी के रोशनी से संचाली थे जिस रंग की कमी हमारे शरीर में होती है उस रंग से जुड़ा हुआ रतन या रतनों का कॉंबिनेशन हम जब धारन करते हैं तो वह उर्जा हमारे लिए काम करती है और हमारी जिन्दगी में बदलाव लाती है इस बारे में हमारी टीम ने रेनुका आज हमारे यहां पर जोतिश शिबीर जो है वो चालू किया है यह साथ आठ नौ तारिक तक के हैं तो हमारी यहां पर जो सुप्रसिद्ध जोतिश अमीत शर्मा जी जो हमारे यहां पर आये है अमित्तिवारी जी आये है उनका हमने बहुत दिल से हैंने स्वागत भी किया है काफी दूर से आये वो तो मेरी ग्रहकों से यही निवेदन रहेगा कि वो अपनी भाग्य की रेखा को जानने का जो अवसर आज हमें मिल रहे है वो प्रयास करें यहां आये और अपना लाब उठाए यही मैं निवेदन करता हूँ थैंक यू शिवर की पहले ही दीन लोगों का अच्छा प्रतिसात मिल रहा है ऐसे ही एक ग्रहक नहीं हमारी टीम को अपना अनुभव बता है अनुभव बहुत अच्छा था गुरुजी को कुणली का अस्तरेका का और मस्तिष्च रेश्टा का बहुत अच्छा ग्यान है उन्होंने एक्च्छल में तो बिजनेस में नो मुझे तो बहुत सारे इसका ग्यान वैसा मुझे भी है लेकिन मैंनने इनके साथ मिलने के बाद में मुझे जो इंस्पिरेशन आया अंदर का उन्होंने कुछ बाते बताई और मेरे वेसाए के बारे में बिजनेस जो भी क्या-क्या करना क्या नहीं करना यहां तक कि इनको अंगगनित का भी बहुत अच्छा ग्यान है तो गुरुजी को वरॉल बहुत अच्छा उन्होंने बताने का जो तरीका भी बहुत अच्छा है और वो ऐसा कुछ यह नहीं बताते हैं डराने का कि यह वो सारे पॉजिटिविटे में बताते हैं बहुत अच् चिक पांसे के रिपोर्ट.